नमस्कार दोस्तों, मैं Rama Shankar Dimri Tulika Darshan चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और आज हम जिस लोक कला को देखेंगे वो लोक कला है थापा, और यह लोक कला उत्तराखंड से संबंधित है। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि उत्तराखंड में जो हमारी लोक कला है मुख्य रूप से ऐपण है, और उसी ऐपण का ही यह एक रूप होता है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं थापा लोक कला को। थापा लोककला मुख्यतः उत्तराखंड की प्रसिद्ध लोककला है। इसे ऐपण का ही एक रूप कह सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो थापा लोककला है वो उत्तराखंड की प्रसिद्ध लोककला है। हालांकि भारत के अन्य कुछ राज्यों में भी थापा लोककला प्रचलित है। यहाँ पर थोड़ा सा उनका नाम में अंतर आ जाता है और थोड़ी सी जो उनकी बनावट है, यानी कि जो भी उसमें विषयों को उपयोग करते हैं उनमें भी अंतर आ जाता है। राजस्थान के कुछ हिस्सों में भी थापा लोककला को आज भी बनाया जाता है। इसे ऐपण का ही एक रूप आप कह सकते हैं। अगर हम थापा के कलात्मक तथ्यों को देखें तो कुमाऊं में थापे अब अल्मोड़ा, नैनीताल, बागेश्वर आदि स्थानों में ही बनाए जा रहे हैं। यानी कि धीरे धीरे जैसे आधुनिकता का दौर आ रहा है, हम लोक कलाओं की ओर से अछूते होते जा रहे हैं और हम लोक कलाओं को अब कम स्थान दे पाते हैं अपने घरों में, क्योंकि जो पहले जो हमारी लोक कलाएँ होती थी हमारे कच्चे घरों में बनाई जाती थी। जैसे जैसे हम कंक्रीट के घरों में रहने शुरू करते, जैसे जैसे हमने आधुनिक घरों में रहना शुरू किया, वैसे ही हमारी जो लोक कलाएँ थी वो हमसे दूर होती चली गई। थापों को विशेषकर शाह परिवार के लोग ही बना रहे हैं उत्तराखंड में। तो ये भी एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि थापा जो है उनको शाह परिवार के लोग ही आजकल बना रहे हैं। थापा शब्द का अर्थ होता है प्रतिष्ठा। प्रारंभ में थापों को घर के प्रथम कक्षों पर ही बनाया जाता था। कुमाऊं की देहरी और कुमाऊं की देहरी और दीवार सजाने की कला को थापा कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर ऐपण के द्वारा भी जो देहरी होती है और दीवार होती है उनको सजाया जाता है। साथ ही जो हमारे आंगन होते हैं, चौक है, तो उनको भी जो है ऐपण के द्वारा सजाया जाता है। लेकिन थापा जो लोक कला है इसमें ज़्यादातर दीवारों के ऊपर अंकन किया जाता है। इनको जूती या जूती मात्र का पट्टा भी कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर जूती या जूती मात्र का पट्टा काफ़ी मात्रा में जो है कुमाऊं के अंचल में जब भी कोई मांगलिक कार्य होता है उस समय इनको बनाया जाता है। इसकी रचना में अलग-अलग समुदायों में अनेक प्रकार के प्रतीक व लाक्षणिक अंतर दृष्टिगोचर होते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्योंकि देखिए आपने देखा भी होगा कि हर समुदाय में उनके अपने एक प्रतीक होते हैं, उनके अपने लक्षण उनकी लोक कलाओं में दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर जो थापा है उसमें भी अनेक समुदाय जब थापा बनाते हैं तो उसमें अनेक प्रतीकों को और अनेक लाक्षणिक अंतरों को वो अपने थापों में प्रदर्शित करते हैं। थापों को दीवारों या कागज़ों में बनाया जाता है। प्राचीन समय में जो थापे थे उनको दीवारों पर बनाया जाता था, लेकिन जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में भी कहा कि जैसे जैसे हमने आधुनिकता को अपनाया, हमने पक्के मकानों में रहना शुरू किया, तो जो लोक कलाओं के बनाने के लिए जो जगह थी, यानी कि जैसे हमारा फर्श होते थे वो पहले मिट्टी के फर्श होते थे, मिट्टी की दीवारें होती थी, तो उनको सजाया जाता था लोक कलाओं के द्वारा। जैसे जैसे हम आधुनिक घरों में रहने लग गए तो वैसे वैसे हमने जो हमारी लोक कलाएँ थी उनको या तो हमने स्टिकर के रूप में अपनाना शुरू किया या हमने उनको कागज़ों पर बनाना शुरू कर दिया। तो, तो देखिए थापों को दीवारों या कागज़ों में जो है बनाया जाता है आज के दौर में। जिन आलेखनों या चित्रों की रचना कागज़ों में की जाती है उन्हें पट्टा कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर पट्टा किसे कहते हैं ये आपको पता चल गया होगा कि जिन आलेखनों या चित्रों की रचना कागज़ों में की जाती है उन्हें पट्टा कहा जाता है, क्योंकि ये लंबा एक पट्टे के आकार का होता है इसलिए इसको पट्टा कहा जाता है। नवरात्रि पूजन में दशहरे का पट्टा बनाया जाता है जिसे केवल शाह लोग ही बनाते हैं। ठीक है, देखिए नवरात्रि पूजन में जो दशहरे का पट्टा बनाया जाता है उसे जो शाह जाति के लोग होते हैं वो ही बनाते हैं। कुमाऊं की जूती मात्र का पट्टों व थापों पर अपभ्रंश शैली का प्रभाव भी दिखाई देता है। अब देखिए यहाँ पर एक नया तथ्य सामने आया है कि जो जूती मात्र का पट्टे हैं या थाप हैं जो कुमाऊं के, उन पर अपभ्रंश शैली का प्रभाव भी दिखाई देता है। ठीक है, अब ये क्यों दिखाई देता है अपभ्रंश शैली का प्रभाव, तो इसको भी हम आगे जानते हैं। देखिए श्वेतांबर जैन पोथियों की श्रृंखला में औध नियुक्ति आदि सात ग्रंथ प्राप्त हुए हैं। देखिए यहाँ पर जब हम अपभ्रंश शैली की बात करते हैं तो वहाँ पर जैन धर्म की जो पोथी चित्रण है उसमें औध नियुक्ति और सात जो अन्य ग्रंथ प्राप्त हुए हैं, जिनमें सोलह विद्या देवियों सरस्वती, दुर्गा, लक्ष्मी, अम्बा, चक्रदेवी तथा यक्षों के इक्कीस चित्र बने हुए हैं। ठीक इसी प्रकार के चित्र कुमाऊं की ज्योति मातृका पट्टों व थापों पर बनाए जाते हैं। इसीलिए जो भी इतिहासकार हैं, जो भी कला समीक्षक हैं, उन्होंने थापों या जो ज्योति मात्र का पट्ट जो कुमाऊं में बनाए जाते हैं, इसीलिए उन्होंने कहा कि इन पर अपभ्रंश शैली का प्रभाव दिखाई देता है। और ऐसा उन्होंने क्यों कहा था, श्वेतांबर जैन पोथियों की श्रृंखला में औध नियुक्ति जो ग्रंथ हैं उनमें भी ठीक इसी प्रकार के चित्र वहाँ पर बनाए जाते थे। कुमाऊं में ज्योति मातृका पट्टों पर महालक्ष्मी, महासरस्वती व महाकाली तीन देवियां बनाई जाती हैं। तो आपको ये याद रखना होगा, कई बार प्रश्न ये भी पूछ लिया जा सकता है कि ज्योति मातृका पट्टों पर किन देवियों के चित्र बनाए जाते हैं या या फिर कितनी देवियों के चित्र बनाए जाते हैं। तो आपको याद रखना होगा महालक्ष्मी, महासरस्वती और महाकाली, ये तीन देवियों के चित्र ज्योति मातृका पट्टों पर बनाए जाते हैं।
पट्टों पर षोडश मातृकाएं, गणेश, चंद्र, सूर्य भी बनाए जाते हैं। इन तीन देवियों के अतिरिक्त षोडश मातृकाएं, गणेश, चंद्र, सूर्य ये भी बनाए जाते हैं। थापों में रंग भी निश्चित हैं। लाल, हरा, पीला, काला, बैंगनी, नीला व सफ़ेद रंगों का ही प्रयोग यहाँ पर किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर जो थापे जो बनाए जाते हैं उनमें रंग भी पहले से ही निश्चित कर लिए गए हैं कि लाल, हरा, पीला, काला, बैंगनी, नीला व सफ़ेद रंगों का ही प्रयोग जो है पट्टों में किया जाएगा या थापों में किया जाएगा। देखिए थापों का जो सबसे प्रसिद्ध प्रकार है वह है दुर्गा थापा, जो अब विलुप्ति के कगार पर है। तो काफ़ी ये चिंता का विषय भी है। जितने भी लोक कलाकार हैं जो ऐपण या फिर थापे या फिर जो पट्टे बनाते हैं, उन लोगों से ही ये जानकारी मिली है कि जो दुर्गा थापा है अब इसको बहुत ही कम लोग बनाते हैं, ये विलुप्ति के कगार पर है। क्योंकि जैसे जैसे हम आधुनिक होते जाते हैं हम अपनी जो लोक कला है उनको कहीं ना कहीं पीछे छोड़ते चले जाते हैं। अब देखिए आज हम इसमें जो है दुर्गा थापा और ज्योति पट्ट के ऊपर डिटेल से बात करेंगे। तो देखिए दुर्गा थापा की अगर हम बात करें, थापों का स्वरूप दीवार के अनुसार आयताकार या वर्गाकार होता है। ठीक है, जो थापे बनाए जाते हैं दुर्गा थापा स्पेशली, उसमें जो थापों का स्वरूप होता है वो दीवार के अनुसार आयताकार या फिर वर्गाकार होता है। थापे के केंद्र में अष्टभुजाधारी देवी दुर्गा को सिंह पर सवार दिखाया जाता है। देवी के दाहिनी ओर कोट कांगड़ा देवी, बाईं ओर अट्ठारह हाथ वाली नवदुर्गा की आकृति बनाई जाती है। अब जो आ, हमारे साथ में जो कुमाऊं अंचल के विद्यार्थी जुड़े होंगे उन्होंने ज़रूर दुर्गा थापा या ज्योति पट्ट उन्होंने देखा होगा, तो वो काफ़ी अच्छे से समझ रहे होंगे। बाईं ओर माँ पुण्यगिरी देवी और दाईं ओर माँ दूनागिरी देवी को अंकित किया जाता है, जिनके आगे दीवार में चिन्हित थापों में बीच बीच में कमल दल व देवी यंत्रों को बनाया जाता है। इस यंत्र में अधोमुखी व ऊर्ध्वमुखी त्रिभुजों को अंकित किया जाता है। तो आपको इस डिस्क्रिप्शन से पता चल चुका होगा कि दुर्गा जो थापा यहाँ पर थापे का एक प्रकार है उसमें कौन-कौन सी आकृतियाँ और किन देवियों को बनाया जाता है। ये देखिए आप कुछ यहाँ पर आपको जो है दुर्गा थापा के कुछ नमूने दिखाई दे रहे होंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो है दुर्गा थापा को बनाया जाता था। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर एक देवी दुर्गा बनी हुई है, साथ में दो तीन अन्य देवियाँ भी बनी हुई हैं। और देखिए उनमें जो है दुर्गा यंत्र, उन यंत्रों को भी बनाया जाता है। हमारे यहाँ यंत्रों की काफ़ी विशेषता रहती है हमारे मांगलिक कार्यों में, तो उनको यंत्रों को भी इस जो दुर्गा थापा होती है उसमें बनाया जाता है। अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे कई अन्य जो दुर्गा थापा के उदाहरण हैं उनको भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। देखिए एक इस तरीके का भी दिखाया गया है। देखिए आप रंगों की बात हम वहाँ पे कर रहे थे, तो देखिए यहाँ पर जो सात रंग हैं जिसमें कि लाल, पीला, नीला और सफ़ेद ये रंग है, इन्हीं का इसमें प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं ज्योति पट्ट की। तो कुमाऊं के ब्राह्मण और शाह परिवारों में विवाह या जनेऊ संस्कार के समय ज्योति बनाने की प्रथा है। देखिए यहाँ पर जो कुमाऊं अंचल है हमारा उत्तराखंड का, वहाँ पर ब्राह्मण और शाह परिवारों में विवाह या जनेऊ जब संस्कार होता है तो वहाँ पर ज्योति पट्ट बनाने की प्रथा है। पुराने समय में ज्योति उन कमरों में बनाई जाती थी जहाँ पर धार्मिक समारोह होते थे, यानी कि जहाँ पर पूजा पाठ होती थी उन्हीं कक्षों में ज्योति पट्ट बनाए जाते थे। अब ज्योति कागज़ व प्रिंटेड स्टिकरों के रूप में भी बाजार में मिलने लगे हैं। बागेश्वर के बागनाथ मंदिर में मातृकाओं का एक पैनल है जो नौवीं शताब्दी का माना जाता है। तो यहाँ पर काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि जो बागेश्वर के बागनाथ मंदिर में एक मातृकाओं का एक पैनल प्राप्त हुआ है जो नौवीं शताब्दी का माना जाता है। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कुमाऊं अंचल में जो थापे ऐपण या ज्योति पट्ट बनाने का जो प्रचलन रहा वो आज से नहीं नौवीं शताब्दी से चला आ रहा है। ज्योतिपट्ट पर पहली पंक्ति में हिमालय को दर्शाया जाता है। इसके साथ ही पुष्पों व ज्यामितीय रूपों को भी स्थान दिया जाता है। ज्योतिपट्ट पर दोनों तरफ दो कमल और एक पेड़ को दर्शाया जाता है जो पौराणिक कल्प वृक्ष का प्रतीक है। ऐसी मान्यता है कि इसकी जड़ों में स्वयं ब्रह्मा व विष्णु निवास करते हैं। भगवान शिव इसके तने में व माता पार्वती इसके सबसे ऊंचे भाग में निवास करती है। वृक्ष के नीचे सौभाग्य के प्रतीक दो तोतों को चित्रित किया जाता है। इसी में गणेश व अन्यारी उजियारी यानी कि अंधकार व उजाले की देवियों को दो गोलाकार चेहरों से चित्रित किया जाता है। तो देखिए ये ज्योति पट्ट का आपने डिस्क्रिप्शन देखा कि इसमें किन किन देवी देवताओं को बनाया जाता है और किस प्रकार से यहाँ पर जो है धार्मिक प्रतीकों का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरीके से जब भी आप किसी लोक कला को पढ़ते हैं या उसके नोट्स बनाते हैं तो आप उसको बहुत ही अच्छे से समझ जाते हैं। कभी भी इस प्रकार के जब भी आपसे लोक कलाओं से जुड़े हुए प्रश्न आएंगे तो आप अच्छे से अगर उस लोक कला के बारे में जानते हैं तो उन प्रश्नों को आप बहुत ही आसानी से सही उत्तर दे सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर ज्योति पट्ट का एक हमारे पास एक नमूना है, हालांकि थोड़ा साफ नहीं है ये, लेकिन आप इस से भी जान सकते हैं कि किस प्रकार के वहाँ पर जो है चित्र बनाए जाते थे। इसमें देखिए गणेश है और तीन देवियों को भी दिखाया गया है। देखिए आप यहाँ पर दूसरा एक चित्र देख रहे होंगे ज्योति पट्ट का, इसमें आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा कि गणेश जी के साथ में तीन अन्य देवियों को भी यहाँ पर दिखाया गया है।
और आज के का हमारा प्रश्न है, उत्तराखंड में किसे ऐपण गर्ल के नाम से जाना जाता है? और विकल्प है कंचन जदली, मीनाक्षी खाती, बचेंद्री पाल, दिव्या रावत। तो आपको इस प्रश्न का जवाब कमेंट में देना होगा। पिछले अंक में हमने आपसे प्रश्न पूछा था, चेरियाल पट्टचित्र किस राज्य से संबंधित है? और विकल्प थे आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, केरल और कर्नाटक। चेरियाल पट्ट जो हैं आंध्र प्रदेश से संबंधित हैं और इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो विकल्प ए हो जाता है। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे चेरियाल पट्ट में किस प्रकार के चित्र बनाए जाते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब दिया है परमहंस राव जी ने, अमिता कफलवान जी ने, कुसुमलता जी ने, सुरेश सिंह रावत जी ने और नव्या जी ने। आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं, आपने सही जवाब दिया। तो आज के अंक में हमने देखा कुमाऊं की लोकप्रिय जो कला है थापा कला, उसके बारे में जाना और देखा कि इन्हें किन लोगों द्वारा बनाया जाता है और इनके विषय क्या-क्या होते हैं और इनमें कौन से अंकन किए जाते हैं। आशा करता हूँ आज का अंक आपको पसंद आया होगा। अगर आप हमारे साथ में नहीं जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो इसे अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ ही आप अपने सुझाव हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के एपिसोड में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।